Welcome to Mastermind Of Gk. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of Gk में। फ्रेंड्स, अभी हम लोग सीएसबीसी का ऑफिशियल वेबसाइट पे हैं और 17 तारीख के डेट में आपका Bihar police से संबंधित एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आया हुआ है। तो देख लीजिए क्या नोटिफिकेशन है। यहाँ पर लिखा हुआ है friends, regarding announcement of reschedule dates for PT as कितना 15/3/2022 से लेकर करके 8/4/2022 तक। कहने का मतलब फ्रेंड्स, कोविड नाइन्टीन के चलते बीच में क्या है, जो आपका जो Bihar police का था पीटी डेट था उसमें फेर बदलाव किया गया था फ्रेंड्स, तो उसका रीशेड्यूल कर दिया गया है और सभी का डेट दे दिया गया है। तो आप लोग देख लें आपका कब से पीटी होने वाला है फ्रेंड्स। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो पूरा नोटिस को हम लोग बारीकी से पढ़ के देख लेंगे फ्रेंड्स, उसी हिसाब से आप लोग अपनी तैयारी पीटी की तैयारी में लगे रहिएगा। हाँ फ्रेंड्स, तो देखिए इस तरह से वहाँ पे क्लिक करिएगा तो आपका ये नोटिस खुल जाएगा पीडीएफ के रूप में। देखिए यहाँ पर क्या है, बारीकी से थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। कह रहा है फ्रेंड्स कि आपका केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती द्वारा Bihar police में सिपाही पद पर भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या इतना संबंधित लिखित परीक्षा फल दिनांक 6/12 इतना को प्रकाशित किया है, सभी को पता है फ्रेंड्स। इसके बाद में कह रहा है कि लिखित परीक्षा के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों की शारीरिक दक्षता परीक्षा पीटी दिनांक 28/1 से निर्धारित थी, जो कोरोना संक्रमण के दृष्टिगत दिनांक 22/2 इतना तक स्थगित कर दिया गया था कोरोना के चलते। अब यह परीक्षा दिनांक 24/2 इतना से आयोजित की जाएगी, ठीक है, 24/2 से आयोजित के परीक्षा स्थल शहीद राजेंद्र प्रसाद सिंह राजकीय उच्च विद्यालय पटना हाई स्कूल गर्दनीबाग पटना होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा का नया कार्यक्रम निम्न निर्धारित किया गया है, ठीक है। शारीरिक दक्षता का जो नया रिशेड्यूल जो किया गया है फ्रेंड्स, वो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कि दिनांक इतना से 11/3 तक परीक्षा यथावत पूर्व निर्धारित तिथियों पर ही होगी। दिनांक 28/1 से 22/2 इतना तक की शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन अब दिनांक 15/3 और 18/4 तक होगा। जो आपका अट्ठाईस एक से लेकर के 22/2 तक था फ्रेंड्स, उसको स्थगित किया गया था। अब उसका नया शेड्यूल में बताया गया है 15/3 से लेकर के कितना 8/4 तक होगा। इस शारीरिक दक्षता परीक्षा में पूर्व निर्गत प्रवेश पत्र ही मान्य होंगे। पहले जो आपका प्रवेश पत्र निर्गत किया गया था फ्रेंड्स, वही आपका मान्य होगा। पूर्व निर्गत प्रवेश पत्र पर अंकित समय एवं स्थान तथा अन्य शर्तें यथावत रहेगी, किंतु निम्न, निम्न अनुसार नहीं होगी, ठीक है, तिथि निम्न अनुसार नहीं होगी। अभ्यर्थी नीचे अंकित विवरणी में पूर्व निर्धारित तिथि कॉलम ए के सामने अंकित नई निर्धारित तिथि कॉलम बी में अति अंकित तिथि पर शारीरिक दक्षता परीक्षा हेतु कार्यक्रम पर, कार्यक्रम स्थल पर उपस्थित होंगे। देखिए यहाँ समझने की कोशिश करें फ्रेंड्स कि जो परीक्षा पूर्व में निर्धारित की गई थी 28/1/2, तो आपका जो पहले एडमिट कार्ड जारी किया गया था उसमें जो डेट होगा फ्रेंड्स, तो जिनका 28/1/2022 को पीटी होने वाली थी वो अब उसका उनका परीक्षा कितना है, तो 15/3 को 2022 को वो पहुँचेंगे। इसको ध्यान से रखिएगा फ्रेंड्स, इसमें मिस नहीं करना, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। तो जिनका 28/1/2022 को था उनको अब कब जाना है पीटी के लिए? तो पंद्रह तीन दो हज़ार बाईस को, यानी पंद्रह मार्च को आपको वहाँ पर जाना होगा। जिनका उनतीस का था फ्रेंड्स वो सोलह तीन को जाएंगे, जिनका इकतीस तारीख के था वो सत्रह तीन को जाएंगे, जिनका एक दो दो हज़ार बाईस का था वो तेईस तारीख को जाएंगे, जिनका दो तारीख का था उनका चौबीस को जाएंगे, चौबीस तीन को जाएंगे, जो तीन तीन दो दिन का था फ्रेंड्स वो पच्चीस तीन को जाएंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा। फिर जिनका चार तारीख का वो छब्बीस तारीख को जाएंगे, जिनका नौ तारीख का था वो अट्ठाईस तीन को जाएंगे, जिनका दस दो का था वो उनतीस को जाएंगे, ग्यारह दो का जिनका था वो तीस तारीख को जाएंगे, बारह दो का जिनका था फ्रेंड्स वो इकतीस तीन को जाएंगे, और जिनका चौदह तारीख का था वो कितना एक यानी चौथा महीना में जाएंगे, एक अप्रैल में जाएंगे, और पंद्रह तारीख का जिनका था वो दो अप्रैल को जाएंगे, और सत्रह का जिनका था वो चार अप्रैल को जाएंगे, अट्ठारह का जिनका था वो पाँच अप्रैल को जाएंगे। कहने का मतलब है फ्रेंड्स जो नया शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जो स्थगित किया गया था, यानी पंद्रह मार्च से लेकर पंद्रह मार्च पंद्रह मार्च से लेकर करके आपको पाँच चार तक आपका ये टोटल पीटी चलेगा। और देखिए नीचे भी दिया हुआ है फ्रेंड्स आपका आठ चार तक चलेगा, सॉरी। फिर जिनका उन्नीस तारीख को था फ्रेंड्स वो छः को जाएंगे, छः अप्रैल को जाएंगे, इक्कीस का था उनको सात को सात अप्रैल को जाएंगे, और बाईस का जिनका था उनको इतना आठ चार को जाना है, आठ अप्रैल को जाना है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि प्रवेश पत्र दिनांक पाँच एक से परिषद की वेबसाइट इतना पर उपलब्ध है, ठीक है, इतना से उपलब्ध है आपको ऑलरेडी। जिन अभ्यर्थियों द्वारा प्रवेश पत्र अभी तक नहीं डाउनलोड किए हुए अपना प्रवेश पत्र परिषद की वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड कर ले, ठीक है। स्पष्ट किया जाता है कि कोई भी प्रवेश पत्र डाक द्वारा आपको नहीं भेजा जाएगा। आगे दिया हुआ है फिर परीक्षा दस्ता शारीरिक दक्षता परीक्षा हेतु निर्धारित तिथि को प्रत्येक अभ्यर्थी का सम्मिलित होना अनिवार्य है, अन्यथा वे अयोग्य माने जाएंगे। तो नया जो शेड्यूल जारी हो उसके हिसाब से आपको वहाँ पहुँचना बहुत जरूरी, नहीं तो अयोग्य माने जाए और उन्हें दूसरा अवसर नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान अभ्यर्थियों के दस्तावेज की भी जाँच होगी। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, शारीरिक दस्तावेज शारीरिक दक्षता परीक्षा उसी समय आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा की तिथि पर सभी अभ्यर्थी निर्दिष्ट समय पर अपने प्रवेश पत्र तथा निम्नांकित मूल प्रमाण पत्र तथा उनकी एक सेट स्व प्रमाणित छाया प्रति के साथ उपस्थित होंगे। क्या क्या ले जाना है फ्रेंड्स ये सब देख लीजिएगा डॉक्यूमेंट्स। वैध फोटोयुक्त पहचान पत्र, ठीक है, जैसे आधार कार्ड, एक आइडेंटिटी कार्ड आपको लेके जाना है, जैसे आधार कार्ड, मतदाता पहचान पत्र, ड्राइविंग लाइसेंस, ये सब ले जाना है। दूसरा में इंटरमीडिएट या समकक्ष परीक्षा उत्तीर्ण का शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, यानी कि आपको इंटर मैट्रिक को तो ले जाना है, फिर साथ साथ में इंटर इंटर पर था ना, तो इंटरमीडिएट समकक्ष या उससे उत्तीर्ण जो भी है आपके पास शैक्षणिक प्रमाण पत्र है उसको लेकर के जाना है। दिनांक एक आठ तक या इसके पूर्व ही शैक्षणिक अर्हता मान्य होगी। आगे जन्म तिथि का प्रमाण पत्र, मैट्रिक सर्टिफिकेट के मूल प्रति लेके जाना है आपको, उसी से आपका एज प्रूफ हो जाएगा। फिर है समक्ष प्राधिकार द्वारा निर्गत जानी जाति प्रमाण पत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग एवं पिछड़ा वर्ग कोटि के लिए आपका जाति आरक्षण ले रहे हैं तो जाति प्रमाण पत्र लेके जाना है। महिला अभ्यर्थी विवाहित अविवाहित के जाति प्रमाण पर अगर शादीशुदा हैं तो उनका भी आपको ले जाना होगा सर्टिफिकेट अथी प्रमाण पत्र।
कह रहा है फ्रेंड्स कि एक चीज़ यहाँ पर विवाहित अविवाहित के जाति प्रमाण पत्र के आधार पर निर्गत होने पर ही मान्य होगा। महिला जो अभ्यर्थी है फ्रेंड्स, वो विवाहित के विवाहित और अविवाहित के जाति प्रमाण पत्र पिता के आधार पर, यानी कि जो महिला की शादी हो चुकी है फ्रेंड्स, तो उनका ससुराल का नहीं चलेगा, अपना मायके से ही आधार जाति प्रमाण पत्र बना रहेगा वही चलेगा, ठीक है, उसको लेकर के जाना है। फिर कह रहा है फिर क्रीमी लेयर में नहीं आने संबंधी प्रमाण पत्र पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थी के लिए क्रीमी लेयर रहित एनसीएल प्रमाण पत्र महिला अभ्यर्थियों विवाहित अविवाहित के क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र के आधार पर निर्गत होने पर ही मान्य होगा। अगला है फ्रेंड्स, बिहार राज्य के अस्थायी निवासी होने के संबंध में प्रमाण पत्र, ठीक है, सभी आरक्षित कोटि के लिए, कोटि के अभ्यर्थी के लिए आपको आपको रेसिडेंशियल भी लेके बना करके जाना है। अगला बिहार राज्य के गृह रक्षी होने संबंधी, ठीक है फ्रेंड्स, अगर जो आप पहले से होम गार्ड थे तो उसका सर्टिफिकेट लेके जाना है। भारतीय मूल के गोरखा होने संबंधी प्रमाण पत्र सिर्फ बिहार सैन्य पुलिस एक गोरखा बटालियन के लिए, तो ये सब डॉक्यूमेंट्स आपको को वहाँ पर लेकर करके जाना है। फिर है फ्रेंड्स आपका बिहार राज्य के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का सदस्य जो भी है फ्रेंड्स आपके पास सर्टिफिकेट ये भी लेकर के जाना है। और इम्पॉर्टेंट चीज़ है friends, Covid nineteen vaccine vaccination प्रमाण पत्र, आप जो दोनों डोज लगाए हैं फ्रेंड्स उसका हर हाल में निकलवा लीजिएगा और दूर लेकर के जाना है। अगर अभी तक किन्हीं का नहीं निकला है दोनों डोज वाला फ्रेंड्स तो आप जरूर निकलवा लीजिएगा, नहीं तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो सकती है। तो कोरोना वायरस का जो वैक्सीनेशन लिया है वो भी लेके जाना है। जिन अभ्यर्थियों में कोरोना संक्रमण के लक्षण पाए जाएंगे उन्हें शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये वैक्सीनेशन वाला प्रमाण पत्र सभी स्टूडेंट निकलवा करके लेके जाना है। कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, अनावश्यक रूप से अपने साथ किसी को नहीं लाएंगे, मास्क पहनने रहेंगे तथा हैंड सैनिटाइजर, खाद्य पदार्थ, पेय पदार्थ साथ लाएंगे एवं प्रशासन द्वारा इस संबंध में निर्गत सभी निर्देशों का इकाई से, कड़ाई से पालन करेंगे, ठीक है। उसके बाद है फ्रेंड्स कि सभी उम्मीदवार को विज्ञापन संख्या इतना में वर्णित शर्तों प्रावधानों को पूरा करने का, पूरा करना अनिवार्य होगा। किसी भी विवाद में अध्यक्ष केंद्रीय चयन परिषद का निर्णय अंतिम एवं सर्वमान्य होगा। तो समझ गए होंगे फ्रेंड्स, नया शेड्यूल जो जारी कर दिया है उसी से आप लोग तैयारी कर लीजिए। और जो जो डॉक्यूमेंट्स का रहा है फ्रेंड्स, साथ में आपका कोविड नाइन्टीन का जो आपका वैक्सीनेशन किया है फ्रेंड्स कोविड वाला, उसका जरूर सर्टिफिकेट ले लीजिएगा। और जिनका जो पूर्व निर्धारित तिथि थे अट्ठाईस के जिनका था वो पंद्रह को होंगे फ्रेंड्स, इसको देख लीजिएगा, ठीक है। ऐसे टेलीग्राम चैनल में मैं पीडीएफ भेज देता हूँ फ्रेंड्स, वहाँ से भी आप लोग देख लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए thank you, धन्यवाद।